So hello guys, welcome to my channel. और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको किसी पर्सन ने online status से हाइड करके रखा है तो आप उसकी ऑनलाइन कैसे, अगर वो whatsapp में ऑनलाइन आए तो आप उसको कैसे देख, किस तरह से देख सकते हो। सो गाइस, इसके लिए जो है सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर पर जाना है। तो गाइस, अगर आप इस ऐप का यूज़ करोगे तो आपको जो है उसकी नोटिफिकेशन भी आएगी। तो आपको यहाँ पे लास्ट सीन सर्च करना है। लास्ट सीन सर्च करने के बाद गाइस आपको जो है इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर देना है। तो मैं आपको अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा ताकि आपको शुरू से आखिर तक पूरी प्रोसेस समझ में आ जाए। सो गाइस, मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसको होने में थोड़ा टाइम लगेगा। सो गाइस, इसको इंस्टॉल होने के बाद आपको इसको ओपन करना है और ओपन करने के बाद गाइस आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। तो गाइस आपको जो है यहाँ पे ऐड कॉन्टैक्ट में क्लिक करके कॉन्टैक्ट को ऐड कर लेना है। अब यहाँ पे आपको इस परमिशन को अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद गाइस आपके जो कॉन्टैक्ट है वो यहाँ आ जाएंगे। गाइस आपको जिस भी पर्सन की नंबर की एक्टिविटी देखना है तो आपको उस फ़ोन नंबर को यहाँ लिखना है और उस बंदे का नाम जो है वो यहाँ लिखना है। तो गाइस मैं आपको लिख के दिखा, तो गाइस मैं लिख लेता हूँ। सो गाइस इतना करने के बाद जो है आपको स्टार्ट ट्रैकिंग पे क्लिक करना है। सो गाइस आपको ध्यान रहे, आपको यहाँ पे नाम जो है वो भी डालना पड़ेगा। तो मैं नाम भी डाल देता हूँ और फिर स्टार्ट ट्रैकिंग पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस इतना करने के बाद जो है आप उस पर्सन की एक्टिविटी देख सकते हो। और गाइस आप यहाँ ऐड न्यू कॉन्टैक्ट पे क्लिक करके और सारे कॉन्टैक्ट जो हैं आपके फ़ोन में सेव, उनकी भी लास्ट सीन की एक्टिविटी देख सकते हो। सो गाइस वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना।